लेकिन अभी अ, मुझे ये भी जानना है कि ये जो लोग गेम खेलते हैं राइट वो गेम खेलने के लिए खेलते हैं उनको भी पता है कि ये इंडस्ट्री ऐसे हो सकती है लेकिन जो प्रो बनना है हमको तो वो कैसे बने?
हाँ।
लाइक मैं मैं खेलता हूँ वो नॉर्मल के लिए मैं मैं अपने मज़े के लिए खेलता हूँ राइट तो जिसको भी प्रो इसको gaming career में करियर बनाना है तो वो उसको प्रो प्रो प्लेयर बनने में क्या क्या मतलब देखना पड़ेगा।
प्रो हाँ। इसमें ऐसा है कि अगर किसी बंदे को प्रो, किसी भी बंदे को अगर प्रो प्लेयर बनना है ना तो उसके सबसे पहले तो उसका डिवाइस अच्छा होना चाहिए।
हम्म
अगर वो मोबाइल गेमर है तो उसके पास एक अच्छा डिवाइस बहुत ज़रूरी है। पीसी गेमर है तो उसके पास अच्छा पीसी होना चाहिए, उसके पास अच्छा कीबोर्ड होना चाहिए, अच्छा माउस होना चाहिए, क्योंकि उनकी जो सेंसिटिविटी होती है ना, वो आपको सबसे ज़्यादा गेमिंग में हेल्प करेगी।
हम्म परफेक्ट।
अगर सपोज कि मेरे पास एक अच्छा डिवाइस है, मोबाइल डिवाइस है, अगर वो लैग नहीं कर रहा है, उसमें 90 एफ पी एस आ रहा है, स्मूथ gameplay चल रहा है, तो ऑब्वियसली है कि मुझे भी, मुझे जितने भी किल करने हैं, सपोज कि मैं कोई बैटल रॉयल गेम खेल रहा हूँ, तो मुझे अगर किल करना है तो उसमें वो चीज़ मुझे हेल्प करेगी, 90 एफ पी एस ज़्यादा हेल्प करेगा as compare to 60 F P S.
हम्म हम्म
Suppose कि कोई सामने प्लेयर आपको दिखा, वो कवर में जा रहा है, आपके पास है 90 एफ पी एस, उसके पास है 60 एफ पी एस, वो जा रहा है कवर में, आपने उन, आपने उसको गोली मार दी, वो मर गया। वो सोचेगा मैं तो भाई कवर में आ चुका हूँ, मैं आ चुका हूँ कवर में, क्योंकि उसके एफ पी एस के हिसाब से वो कवर में चला गया, लेकिन हमारे पास है 90 एफ पी एस, हमको वो ज़्यादा क्लियर दिखता है, वो जाते जाते भी उसको गोलियां रजिस्टर हो जाएगी।
हम्म हम्म
वो चीज़ ज़्यादा हेल्प करती है हर एक प्लेयर को।
हम्म
एंड सेकंड थिंग है कि उस प्लेयर को प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। हर एक प्लेयर को देखो ऐसा है कि प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट।
ये स्टाइल होना चाहिए अपने पर्सनल लाइक जैसे कि हर प्लेयर का अलग अलग होता है
हर प्लेयर का अलग अलग होता है, कंट्रोल्स अलग होते हैं हर प्लेयर के, हर प्लेयर के कंट्रोल्स अलग होते हैं, उनकी प्रैक्टिस का एक सेशन अलग होता है।
तो वो भी एक खुद से बनाना पड़ता है। हम्म ओके।
कोई प्लेयर होता है जो क्लासिक में प्रैक्टिस करता है, कोई प्लेयर ऐसा होता है कि जो सिर्फ कस्टम्स में प्रैक्टिस करता है, कोई सिर्फ ऐसे जो एक पर्टिकुलर मतलब एक एरिया मिलता है गेम के अंदर कि जहाँ पे आप प्रैक्टिस जोन मिलता है, वहाँ पे आप जाके प्रैक्टिस कर सकते हो।
हम्म
बहुत सारे लोग वहाँ पे जाके प्रैक्टिस करते हैं, बहुत सारे लोग अलग अलग सेंसिटिविटी चेंज करते हैं और फिर बार बार जाके प्रैक्टिस जोन में जाके प्रैक्टिस करते हैं कि ताकि उनका जो एम है वो ठीक हो जाए।
हम्म
या तो मान लो कोई और गेम का अगर कोई खिलाड़ी है तो उस चीज़ में वो बैठे बैठे प्रैक्टिस करेगा। वैलोरेंट का कोई खिलाड़ी हो गया तो वो अपनी सेंसी चेंज करेगा, वो अपने क्रॉसर को थोड़ा छोटा बनाएगा, क्योंकि क्या होता है वैलोरेंट में ऐसा है कि वैलोरेंट में है ना आपका क्रॉसर स्टार्टिंग में बहुत बड़ा मिलता है, तो अगर आपको एम करना है तो बहुत सारे जितने भी प्रो प्लेयर मैंने देखे हैं ना, वो क्या करते हैं अपना क्रॉसर को छोटा कर देते हैं।
हम्म हम्म
जितना ज़्यादा छोटा होता है ना उनको ऐसा लगता है कि वो ज़्यादा अच्छे एम करता है। और ये चीज़ मैंने कॉपी की थी, जो फॉरेन्स के कुछ esports प्लेयर है ना, मैंने मैंने उनकी कॉपी करके ट्राई किया, मुझे इस चीज़ में बहुत ज़्यादा फ़र्क मिला।
हम्म
उसके बाद मैंने दो चार रील भी डाली हुई है, वीडियोस डाले हुए हैं वैलोरेंट के, इंस्टाग्राम पे आप कभी देखोगे आपको मिलेंगे।
मैंने देखे हुए हैं।
हाँ
और ये एक ये तो आपने बताया कि प्रो प्लेयर और एक चीज़ है कि अभी मेरे को वो जानना है, आपने बहुत ज़्यादा लोगों के आप मिले भी हो, तो अभी टॉप में आई थिंक प्यूडीपाई है ना वर्ल्ड में तो?
हम्म। हाँ वर्ल्ड में तो गेमिंग में प्यूडीपाई प्यूडीपाई एक्चुअली एक एंटरटेनर है, वो सिर्फ एज अ गेमर नहीं है, वो तो बहुत बार एंटरटेनमेंट वाले भी वीडियोस बनाता है।
ओके।
बट हाँ अगर गेमिंग के हिसाब से देखा जाए तो प्यूडीपाई इज़ अ गेमर, और वर्ल्ड में तो भाई उसने टॉप किया है, टी सीरीज़ को उसने टक्कर दिया है।
हम्म। हाँ फिर बाद में टी सीरीज अब।
हाँ बाद में टी सीरीज़ ने टेक ओवर कर लिया वो बात अलग है, लेकिन मान लो टी सीरीज़ जब नहीं था उसके पहले से प्यूडीपाई नंबर वन था, तो मतलब उसने एक पहले से बेस बनाया हुआ है, एक गेमर ने बेस बनाया हुआ है।
हम्म।
मतलब गेमिंग का ऐसा है कि अभी इंडिया में अभी लोगों को पता चल चुका है ना कि कल्चर है, तो अब आने वाले दस साल में जितना ये बढ़ेगा ना उतना मतलब ऐसा सोच लो कि आज तक किसी ने सोचा ही नहीं होगा।
हम्म। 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 और ये अपने जो टॉप इंडिया में है वो उनसे आप मिले हो और उनकी जो स्टाइल हो और उनसे कुछ सीखने को मिला हो, ऐसे कौन हो गए?
हम्म। वो लोग एक्चुअली है ना, मुझे उनकी एक चीज़ चीज़ लगती है, वो लोग कंसिस्टेंट बहुत ज़्यादा है कंटेंट में।
ओके।
मैं थोड़ा कंसिस्टेंट नहीं हूँ, उसका एक रीज़न है क्योंकि मुझे है ना रील्स एंड शॉर्ट्स में ज़्यादा इंटरेस्ट है।
ओके।
मैं उस चीज़ में बहुत ज़्यादा एक्टिव हूँ। आप देखोगे ना तो इंडिया के जो टॉप लेवल के जो गेमर है वो यूट्यूब पे हर तीन चार दिन में या हफ्ते में एक वीडियो डालेंगे।
हम्म। हम्म। हाँ।
हाँ लेकिन आप मेरा उल्टा देखोगे ना तो मैं हर हफ्ते या दो चार दिनों में एक रील ज़रूर डाल देता हूँ।
हम्म।
मैं थोड़ा इस टाइप का गेमर हूँ क्योंकि मुझे एक्चुअली क्या है कि मुझे औरों से कुछ अलग करना है। जो मेन मेन जो गेमर है वो लोग यूट्यूब पे गेमिंग वीडियोस डालते हैं और वहाँ से ग्रो करते हैं, लेकिन अगर मैं कुछ अलग करूँगा तो ही मुझे एक अलग प्रकार की एक ऑडियंस मिलेगी।
हम्म।
तो तब मैंने सोचा कि मैं भाई गेमिंग को क्यों ना शॉर्ट्स है रील्स है इस चीज़ में वायरल करूँ, तो मैंने उस चीज़ को वहाँ पे फोकस किया। एंड सेकंड थिंग ये है कि जो टॉप लेवल के जो गेमर होते हैं ना, जैसे esports वगैरह हो गया, तो मैंने स्काउट को देखा है।
स्काउट को।
स्काउट को उसको जब मैं मिला था ना तो वो बंदा मतलब गेमिंग में मतलब बहुत घुसा है।
ओके।
हम लोग गए थे उत्तराखंड, जिम कॉर्बेट हमको पबजी वाले टूर के लिए लेके गए थे।
स्काउट। हम्म। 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 हम्म,
तो हम सारे क्रिएटर्स बस में बैठे हैं, तो हम लोग सब लोग मतलब ऐसे गेम्स खेल रहे हैं या बातें कर रहे हैं या कुछ ना कुछ कॉमेडी कर रहे हैं।
ओके।
स्काउट एक अकेला एक ऐसा बंदा था कि वो अलग बैठा हुआ है सीट पे और बैठे बैठे गेम खेल रहा है कुछ कुछ ना कुछ, कभी पबजी खेल रहा है कभी कोई और गेम खेल रहा है। मतलब मान लो हम लोगों ने बस में मान लो हमारी कुछ जर्नी थी सात आठ घंटे की, ऐसी कुछ जर्नी थी हमारी, हाँ ऐसी कुछ जर्नी थी सात आठ घंटे की, तो वो ऑलमोस्ट छः घंटे उसने सिर्फ गेम्स खेली है।
छः घंटे।
इतना गुस्सा है वो गेम के अंदर।
मैं मानता हूँ कि वो आज लोग कहते हैं कि वो कंट्रोवर्सी करके या गाली दे के फेमस हुआ है, लेकिन मैं ये भी मानता हूँ कि भाई उस बंदे को जिस हिसाब से मैंने डेडिकेटेड देखा है ना गेम के लिए, वो डिजर्व करता है ये चीज़।
हम्म हम्म हम्म। वो तो वो मैं भी जितने भी गेमर्स को जानता हूँ राइट तो एक स्काउट लाइक उसका ऑरा अलग है एक तो वो चीज़ है।
हाँ। हाँ। हाँ।
फिर अ, उसका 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 स्टाइल भी अलग है Dynamo फिर अ, मैंने कैरी को देखा है एक्चुअली कैरी को ऐसा नहीं कि वो लेकिन वो स्किल प्लेयर भी है प्रो प्लेयर है।
हाँ। हम्म। हाँ।
ट्रिगर को मैंने नहीं देखा। फिर <laughs> मैंने उसके रोस्ट वीडियो और मज़ा आता है रोस्ट है वो कुछ है तो ठीक देख लेता हूँ।
ट्रिगर को मैं भी नहीं देखता। हाँ।
मोटल उसका मैंने देखा है। वो लोग हैं मेरे को आप मोटल से भी मिले आप सबको मिले वो स्वीट बंदा लगता है।
मॉर्टल से मैं बहुत बार मिला और मॉर्टल के साथ मॉर्टल एक अलग ही पर्सनालिटी है, मतलब he is a very humble guy. हम लोग दो तीन बार टूर में मिले, हाँ दो बार टूर में मिले हम लोग, और फिर एक दो बार इवेंट्स में मिले हम लोग।
हम्म।
Is a very humble guy. हम लोग दो बार जो टूर में गए थे तो हमारा कंपटीशन हुआ था, मतलब टूर में जा रहे तो वहाँ पे कुछ ना कुछ गेम्स की कंपटीशन होती है, दोनों बार हम लोग जीते साथ में।
ओके। ओके।
ऐसा है हम लोग जब भी साथ में खेलते हैं पता नहीं हम लोग जीतते ही है। हाँ ये सैमसंग की इवेंट हुई थी उसमें मैं Jonathan के साथ था, लेकिन टीम मॉर्टल की जीती थी तब भी।
हम्म।
हाँ मेरे को थोड़ा ऐसा हुआ, मतलब Jonathan को मैं चाहता था कि भाई वही मेरी टीम में हो, क्योंकि जो टूर्नामेंट थी ना पर्टिकुलर उसमें सबसे बड़ा प्रो प्लेयर Jonathan ही था। और मैं तो सुबह उठा था तब से मैं सोच रहा था कि भाई मेरी टीम में कौन होगा, मतलब मैं किसकी टीम में होऊंगा। मैं सब सुबह से उठ के मैं सोच रहा था, मैं मैंने अपने सब दोस्तों को बोल दिया कि अगर Jonathan मेरी टीम में आ गया ना हम लोग जीत जाएंगे। मैंने सबको बोल दिया, मेरे जितने भी क्रिएटर फ्रेंड थे मैंने सबको बोल दिया। थोड़ी देर के बाद अनाउंसमेंट आई, मतलब हमारे जो मैनेजर थे उन्होंने बोला कि जयेश भाई आप Jonathan की टीम में एक स्टोरी डाल दो। <laughs> उसके बाद आप नहीं मानोगे, मैंने हर बंदे को जा जाके बोला कि मैं Jonathan की टीम में हूँ, आज हम लोग आज हम लोग जीतने वाले हैं, आज हम लोग ट्रॉफी उठाने वाले हैं। वो keyur भाई हम लोग टूर्नामेंट जीत भी जाते हैं, लेकिन लास्ट में है ना दो बंदे बाकी थे, Jonathan और हमारे एक दूसरा एक टीममेट था, वो दोनों ही बाकी थे। मतलब टू we to situation था, नहीं टू we to नहीं था, two v one v one situation थी। लेकिन ऐसा सिचुएशन हुआ कि हमारा जो एक प्लेयर था वो जोन के बाहर नॉकआउट हो गया और Jonathan अकेला बाकी रह गया। और Jonathan को ऐसा था कि मैं तो मार दूंगा, सब नूब्स है, लेकिन उस चक्कर में थोड़ा सा रह गया।
हम्म।
मतलब फिर भी उसने बहुत अच्छा खेला, मतलब उसने पूरे अकेले ने ना पूरी टीम को कैरी कर ली थी। हम सब लोग उसको जो जितना सपोर्ट देना चाहिए था ना, हम लोग तीनों मानते थे कि भाई हमने उतना बेचारे को दिया नहीं सपोर्ट, अगर थोड़ा बहुत और अच्छा हम लोग परफॉर्मेंस करते तो वो ट्रॉफी हम लोग लेके आते।
फिर एक एक टोटल गेमर के भी एक है एक है।
हाँ।
Techno sorry techno gamers techno gamer उसको अभी मिले हो?
Techno gamer ना, Techno Gamer को मैं अभी तक नहीं मिला हूँ, बट उसका कंटेंट बहुत प्रोफेशनल रहता है, बहुत प्रोफेशनल उसका कंटेंट रहता है।
बहुत प्रोफेशनल
एक्चुअली मैं सही बताऊँ ना, उज्जवल नाम है।
उसका रियल नाम क्या है? मुझे पता नहीं है। उज्जवल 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 उज्जवल।
हाँ मैं सही बताऊँ ना, मैंने जो माइक खरीदा ना तो उसका रीज़न था एक तो गोल्डी हिंदी गेमर, गोल्डी हिंदी गेमर को, हाँ वो सबसे पुराने गेमर है।
नाम सुना है लेकिन देखा नहीं। ओके।
मेरा ये मानना है कि अगर गेमिंग इंडस्ट्री में उनका भी नाम ना लिया जाए ना तो फिर एक वो उनकी बेइज्जती हो जाएगी, क्योंकि इंडिया में सबसे पहले जो गेमर थे ना वो गोल्डी हिंदी गेमर थे।
हम्म। <laughs> अच्छा। ओके।
हाँ, और उनकी जो commentary थी वो बहुत तगड़ी थी। मतलब उनका जो मतलब उनका जो बेस बनता था ना माइक का, वो मुझे बहुत पसंद आता था।
हम्म।
मेरे को दिमाग में था कि एक दिन मुझे ये भी माइक खरीदना है।
ओके।
फिर मैंने उज्जवल का भी ये चीज़ देखा, Techno Gamer का, फिर मैंने सेम माइक परचेज किया। उसका कंटेंट इतना प्रोफेशनल लगता है ना, ऐसा लगता है कि भाई कुछ चीज़ें इनसे सीखते हैं और कुछ चीज़ें तो ट्राई करते कि भाई देख के कि हम हम भी ऐसा कुछ कर सकते हैं।
हम्म। मुझे टेक्नो का गेम सेटअप बहुत पसंद है।
उसने सेटअप बहुत अच्छा बनाया है, पैसे भी लगे उतने।
स्टूडियो उसका और स्काउट का भी है। <laughs> वैसे भी लगे है, स्काउट का भी अच्छा है। एक एक और चीज़ है, graphics versus game play, so वो कौन सा मैटर ज़्यादा करता है?
देखो ऐसा है कि अभी के ज़माने में, अभी जो टाइम चल रहा है, एक ग्राफिक्स वाली भी ऑडियंस अलग है और एक gameplay वाली भी ऑडियंस अलग है।
हम्म।
जैसे अगर हम लोग मान ले कि ग्राफिक्स को अगर हम लोग इग्नोर कर रहे हैं, तो आपने देखा होगा फ्री फायर गेम है, उसके कितना मतलब कितना बड़ा उसका एक फ़ैन बेस है, एक अलग लेवल का फ़ैन बेस है फ्री फायर गेम में। टोटल गेमिंग के इतने सारे सब्सक्राइबर हो गए, वो इंडिया का नंबर वन गेमर बन गया।
अज्जू भाई।
अब सोचो bgmi एक इतनी तगड़ी गेम है जिसके हाई लेवल ग्राफिक्स है, मतलब जिसमें इतनी सारी रियलिस्टिक चीज़ें डाल दी, समझ सकते हो ना, मतलब एक पर्टिकुलर गेम है जो उससे भी हाई लेवल की गेम है, जिसमें ज़्यादा स्ट्रेटेजी लगती है, जिसमें रिकॉल मिलता है।
समझ रहा हूँ।
मतलब अगर आप गन चलाते हो तो आपका जो गन है वो ऊपर नीचे होगा, जिस हिसाब से आप कंट्रोल कर रहे हो उस हिसाब से, मतलब एक रियलिस्टिक आपको एक्सपीरियंस दे रहा है। फिर भी उस उस गेम का मतलब कोई ऐसा क्रिएटर नहीं है जो नंबर वन गेमर है।
हम्म हम्म हम्म।
और एक ऐसी गेम है जो मतलब जिसके ग्राफिक्स थोड़े लो लेवल के है, लेकिन पबजी जैसी ही गेम है, और उस गेम का क्रिएटर नंबर वन गेमर है।
<laughs>
हाँ, स्किल दोनों में लगती है, ऐसा नहीं स्किल उसमें नहीं लगती, स्किल दोनों में लगती है।
किल तो दोनों में लगती है, लेकिन वो जो फ्री फायर है ना, मतलब मैं भी खेला हूँ, लेकिन जितनी पबजी में लगती है, जितनी bgmi में लगती है, उतनी फ्री फायर में नहीं लगती है। हो जाता है इजीली किल कर सकते हैं।
बहुत ज़्यादा स्किल्स चाहिए पबजी गेम में।
बहुत ज़्यादा।
रियलिस्टिक इतनी इतनी चीज़ें रियलिस्टिक डाल दिया ना कि आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेटेजी लगानी पड़ती है। आप आप जो चीज़ सोच रहे हो एनिमी ने वो चीज़ सोच ही ली होगी, आपको ये समझ के चलना है।
हम्म।
लेकिन फ्री फायर में क्या है, जैसे रिकॉल रिकॉइल नहीं है, बिल्कुल भी रिकॉइल नहीं है। मतलब आप गन चलाओगे, गोली चलाओगे तो वो ऊपर नीचे नहीं होगी, वो एक पर्टिकुलर जो आपका एम है उधर ही गोली चलेगी।
परफेक्ट। हम्म हम्म हम्म।
तो ये चीज़ आपको थोड़ा एक एडवांटेज कर देगी। सेकेंड थिंग कि फ्री फायर गेम है, उसमें जायरोस्कोप नहीं है, तो मान लो आप फ़ोन को खेल रहे हो, आप फ़ोन को इधर उधर हिलाओगे तो वो एम आपका हिलेगा नहीं, नहीं आपका कैरेक्टर उस हिसाब से हिलेगा।
हाँ वो है।
वो आपको अपने अंगूठे से या फिर आपको उंगलियों से उसको कैरेक्टर को मूव करना पड़ेगा। जबकि देखने देखने जाए ना तो bgmi में क्या है कि bgmi में आप, आपको जायरोस्कोप भी मिलता है, तो ये एक इतनी हाई लेवल की गेम है, बट दिक्कत ये है bgmi के साथ कि वो है ना, ज़्यादातर जो लो एंड डिवाइस होता है ना, उसमें वो ज़्यादा अच्छे से चलती नहीं है, जिसकी वजह से फ्री फायर इतनी ज़्यादा अच्छी पॉपुलर हो चुकी है।
हम्म। हम्म।
क्योंकि इंडिया में है ना, जो सबसे ज़्यादा ऑडियंस है, इंडिया में लोगों के पास हाई एंड डिवाइस खरीदने के पैसे नहीं है ज़्यादातर और लोगों के पास, और जो लोग खरीद पाते हैं वो अच्छी हाई लेवल्स की गेम्स खेलते हैं।
ओके। हम्म। आई थिंक मुझे ऐसा लगता है कि जो लोग वो एक तो जो गेमिंग जो है वो आई थिंक बीस या तीस साल के बीच में ऑडियंस आती है राइट?
हम्म।
और उस टाइम पे होता है कि म- जो हमारे पेरेंट्स होते हैं वो खरीदते नहीं है वही।
खरीद के देते भी नहीं है ना। ये ये इश्यू बहुत ज़्यादा होता है ना। आप पेरेंट्स को कैसे समझाओगे कि मुझे गेमिंग के लिए फ़ोन चाहिए?
हम्म।
आप ये बोल दो कि मैं अभी कॉलेज जा रहा हूँ तो मुझे एक अच्छा फ़ोन दिला दो, तो आपके पेरेंट्स उनकी इनकम कितनी है उस हिसाब से आपको अच्छा फ़ोन दिला ही देंगे।
राइट। कि मेरा बटा पड़ रहा है।
हाँ हाँ, कि बच्चा बड़ा हुआ है तो आप दिला ही देंगे। एक टाइम के बाद आपके पेरेंट्स आपकी बात सुनते भी है। बट ये सीन है कि आप एक गेमिंग के लिए आप कैसे उनको कन्विंस करोगे? आप कन्विंस तब कर सकते हो या तो फिर आपके पेरेंट्स मानते हैं कि भाई हाँ इस चीज़ में भी करियर बन सकता है।
<laughs> या वो उन उन लोगों को पता है कि भी ऐसे भी लोग हैं जिसने
हाँ, ऐसे भी लोग हैं कि जो इसमें अपना एक करियर बना सकते हैं या इसमें बहुत अच्छे पैसे बना सकता है हमारा बेटा, तो वो तब आपको दिला देंगे। ये चीज़ है। बहुत सारे बहुत बार ऐसा होता है। अभी एक लड़का था, तो उसने अपने पेरेंट्स को मेरे घर पे भेज दिया, उसकी मम्मी और उसकी दादी को मेरे घर पे भेज दिया।
ओके।
मैं मैं उस लड़के को कभी पहचानता नहीं हूँ। उसने अपने मम्मी और दादी को मेरे घर पे भेज दिया इस चीज़ के लिए कि वो esports में आगे बढ़े। मैं उनको पहचानता नहीं हूँ। मेरे घर पे आके बैठे, मेरी मम्मी मुझे बुलाई, बोले कि ये कोई लोग आए हैं, बोल रहे कि इनके बेटे के लिए वो आपसे सलाह लेना चाहता है कि आगे भेजे कि ना भेजे। उन उनका जो बेटा था वो कह रहा मेरा बेटा टॉपर है, बट पढ़ाई में इतना टॉपर होने के बाद उसने छोड़ दी कॉलेज। एक दिन गया फिर दूसरे दिन गया ही नहीं। बोल रहा है मुझे इस चीज़ में करियर बनाना है, आप बताओ क्या करें।
ओके।
मैंने बोला अगर आपका बेटा इस चीज़ में आगे बढ़ना चाहता है, आपको लगता है कि उसमें पोटेंशियल है, अगर वो कर सकता है तो आप भेजो, आपका बेटा है आपकी मर्जी।
हम्म।
बट सीन ये है कि अभी है ना इंडिया में जो esports का जो कल्चर है उसमें स्ट्रगल उतना ही है जितना आप बाकी बाकी करियर में जाओगे।
<laughs> परफेक्ट।
ऐसा नहीं कि आप तुरंत उठ के रातों रात स्टार बन जाओगे। बहुत सारे ऐसे प्लेयर है जो Jonathan को भी टक्कर देते हैं। अभी बहुत सारे ऐसे प्लेयर आ चुके हैं मार्केट में, लेकिन Jonathan ने जो लेगेसी बनाई उस उसको कोई टक्कर नहीं कर सकता।
हम्म।
ये ये चीज़ आती है प्रॉब्लम।